तो मैं जरा स्क्रीन शेयर करता हूँ। मेरी आवाज़ सही आ रही है सर?
यस सर.
हाँ क्योंकि मैं दिल्ली पहुंचा हूँ और दिल्ली में जरा एयरटेल कनेक्टिविटी ऐसी है, हो सकता है बीच बीच में आवाज़ चली जाए, तो थोड़ा सा संभालना पड़ेगा, वो मेरे हाथ में नहीं है, पर मैं पूरी कोशिश करूंगा इस टाइप का कुछ ना हो। तो देखिए मेरे स्क्रीन पे आपको ये दिखाई दे रहा होगा पीपीटी। तो ये हाँ, ये हॉस्पिकैश का पीपीटी है, इसको मैं फुल स्क्रीन पे ले लेता हूँ सर, एक सेकेंड।
Yes sir, yes sir.
तो इसके अंदर प्रोड्यूसिंग हॉस्पिकैश, तो ये एम आई लाइफलाइन जो हमारा एक यूनिट है उसका ये इनिशिएटिव है, जिन्होंने चैरिटी के बहुत सारे काम पहले भी किए हैं, जो आपके पास अलग अलग न्यूज़ आती रही होंगी, कहीं रिलीफ फंड में, कहीं पे कोविड के टाइम पे ये सब काम किए थे। तो अब अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए एक नया हॉस्पी कैश बोल के आया है। अब ये क्या चीज़ है मैं आपको शॉर्ट में समझाता हूँ। डिस्ट्रीब्यूटर से लेके एसटीसी लेवल रैंक जिनके भी है वो हॉस्पी कैश का बेनिफिट ले सकते हैं। अब ये बेनिफिट लेने के लिए करना क्या है कि एक कैलेंडर मंथ में, कैलेंडर मंथ किसको बोलते हैं, वो वाला कैलेंडर नहीं, एमआई कैलेंडर मंथ में चार हफ्ते में एक लाख बीवी मैच करना, चाहे वो डिस्ट्रीब्यूटर हो चाहे वो एसटीसी हो, एक लाख बीवी जो मैच करेगा उसको हॉस्पी कैश बोल के एक बेनिफिट चालू होगा। तो ये मैच पीरियड है चार हफ्ते में, जो भी हमारा मंथली कट ऑफ के बाद के चार हफ्ते में जो भी एक लाख मैच करेगा उसको ये बेनिफिट एक साल के लिए मिलेगा। और एक लाख बीवी इसका क्राइटेरिया मैच करने का, रैंक इरिस्पेक्टिव है, चाहे डिस्ट्रीब्यूटर हो चाहे जेडटीसी हो चाहे एसटीसी हो, कोई भी हो उसको ये मिलेगा। अब ये क्या चीज है वो मैं आपको समझाता हूँ। देखिए इसके अंदर थर्टी डेज के लिए पर डे एक हजार रुपये मिलेगा, थर्टी डेज के लिए एक हजार रुपये पर डे। अब पूरे साल की ये पॉलिसी है, इसके अंदर हॉस्पिटलाइजेशन जो है वो कंपलसरी है। तो अगर आप हॉस्पिटलाइज हो रहे हैं तो ट्वेंटी फोर आवर्स मिनिमम आपको होना पड़ेगा और डिस्चार्ज समरी इसमें लगेगी। इसमें अगर आपकी एग्जिस्टिंग मेडिकल पॉलिसी है, मेडिक्लेम, उधर से आपको जो क्लेम लेना आप ले सकते हैं, नहीं भी है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। इधर से ही एडिशनल आपको फंड मिलेगा one thousand rupees per day का। टोटल पूरे ईयर में आप थर्टी डेज इसको अवेल कर सकते हैं। इसमें ब्रेक भी हो सकता है, छह महीने के बाद आप चार दिन करें, तीन महीने के बाद, इस टाइप से थर्टी डेज आप मतलब थर्टी थाउजेंड इसके अंदर मिल सकता है। और मिलेगा किसको, वो क्राइटेरिया मैंने आप बता दिया आपको। इसमें सिर्फ डिस्चार्ज समरी आप देंगे, क्लेम फॉर्म भरेंगे, हॉस्पिटल का बिल देंगे, आपको वन थाउजेंड पर डे के हिसाब से जितना दिन आप उधर हॉस्पिटलाइज रहे हैं उसका एडिशनल पैसा यहाँ से मैनेजमेंट की तरफ से आपके उधर इंश्योरेंस के थ्रू आपके पास मिल जाएगा। तो इसमें मैक्सिमम कितना थर्टी डेज का आप बेनिफिट ले सकते हैं पर डे वन थाउजेंड के हिसाब से। अब ये ओवर एंड अबव जो भी आपकी पॉलिसी हो जो मिलेगा उसके इसका कोई लेना देना नहीं है, नहीं भी पॉलिसी तो भी आप ये बेनिफिट ले सकते हो। तो अगर आज हमारे नेटवर्क में कोई डिस्ट्रीब्यूटर है और आज पार्ट टाइम कर रहा है और कहीं पे भी उसको इस टाइप की मदद है, तो ये मैनेजमेंट की तरफ से ये helping hand M I lifeline की तरफ से ये मिला है। तो मेरे हिसाब से ये एक बहुत ज़बरदस्त इनिशिएटिव है ये मैनेजमेंट की सोच दिखाता है अपने डिस्ट्रीब्यूटर के प्रति कि वो उसको अपना ही फैमिली समझते हैं, क्योंकि एक रुपए भी इसमें से किसी से लिया नहीं जा रहा, पर इसका जो भी प्रीमियम मैनेजमेंट अपने पॉकेट से एडिशनल भर के ये एडिशनल बेनिफिट हमारे एग्जिस्टिंग डिस्ट्रीब्यूटर और रैंक होल्डर्स को देना चाहती है। तो मैं चाहता हूँ आप लोग अपनी जगह पे जहाँ पे भी हो ताली बजा सकते हो तो ताली बजाइए, नहीं तो कमेंट्स में आप बता सकते हैं कि मैनेजमेंट को आप अप्रिशिएट कर सकते हैं। तो इस टाइप के इनिशिएटिव सिर्फ mi lifestyle मैनेजमेंट लेती है, नॉर्मल कंपनियों में इस टाइप के काम होते नहीं है। तो ये हॉस्पी कैश है, ये बहुत बड़ा एक सकता है हमारे जीटीएस के लिए। जब हम नए प्रोस्पेक्ट को बताएंगे, मैनेजमेंट की छवि इसमें दिखाई देती है, मैनेजमेंट की सोच दिखाई देती है। तो ये हो गया हॉस्पी कैश। अब इसके बाद मैं आपको एम आई कनेक्ट की तरफ भी शॉर्ट में लेके जाता हूँ, क्योंकि मेरे ख्याल से M I connect Wasnik brother sir ने यूज भी कर लिया होगा और
Yes sir, yes sir.
बता भी दिया होगा, तो उसके ऊपर मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा, पर फिर भी मैं आपको शॉर्ट में समझा देता हूँ। ये एडमिन पोर्टल है, इसके दो चेहरे हैं। एक पहला, अब इसको मैं फुल स्क्रीन पे इसके लिए नहीं लूंगा क्योंकि इसमें जो मैटर है मेरे को दिखाना है। तो ये एम आई कनेक्ट पोर्टल मिलेगा किसको, सबसे पहले उसके ऊपर चलते हैं। इसके लिए टीसी रैंक होना जरूरी है। डिस्ट्रीब्यूटर जो भी है, जब तक टीसी नहीं बनेगा जब तक इसको ले नहीं सकता। टीसी के ऊपर रैंक के कोई भी इसको ले सकता, पर कंडीशन एक ही है, एक एम आई डी जी वो परचेज किया हुआ उसकी आईडी पे होना चाहिए, तो ये फ्री में उसको मिलेगा। तो टीसी होना चाहिए और एम आई डी जी परचेज किया होना चाहिए, एम आई कनेक्ट उसको मिल जाएगा। तो एम आई कनेक्ट क्या, जैसे वासनिक सर अभी समझा रहे थे कि आपकी टीम का पूरा कनेक्शन चेन्नई के डेटा से आपकी टीम का सारी चीजों का आपको मिलेगा और ये आपकी पर्सनलाइज वेबसाइट रहेगी। तो पर्सनलाइज वेबसाइट कैसे रहेगी ये, इसके अंदर आप डिजिटली जैसे आपका जो एड्रेस आएगा, समझ लीजिए आप एम आई कनेक्ट, आपने एम आई डी जी और टी सी से ऊपर आपने लिया, तो M I connect dot in slash आपका नाम, जो भी आप बोलेंगे वो नाम बोल के आपका एक वेबसाइट उधर आप किसी को भी बता सकते हैं, अपनी टीम में प्रोस्पेक्ट को, जान पहचान को कि भाई ऑनलाइन मेरे जर्नी क्या रही इस कंपनी में, डायरेक्ट सेलिंग में इस कंपनी में, ये सब का सब आपको चाहिए तो ये ऑनलाइन जाके मेरी वेबसाइट पे देख सकते हैं। इसका कनेक्शन बैक एंड पे चेन्नई के साथ में रहेगा, पर ये वर्चुअली सामने वाले को आपकी खुद की वेबसाइट ये दिखाई देगी। तो इसमें आप अपने बारे में बता सकते हैं, प्रोडक्ट का आपका जो जो डिस्प्ले है वो कर सकते हैं। पांच मैक्सिमम डिस्प्ले इसके अंदर आपको अलाउड है। मीटिंग शेड्यूल जो टीम्स के होते हैं, जैसे आज आप समझ लीजिए एनटीसी रैंक पे और आपके नीचे अलग अलग आपकी पर्सनल आपके ओ आर जी वन और टू की टीम की मीटिंग्स हैं, वो सब आप इसमें डाल सकते हैं। तो जो भी जिसको भी आप ये एड्रेस दोगे वो सब इसके ऊपर चेक कर सकते हैं, कौन सी मीटिंग कहाँ पे कैसे क्या है, ये सारी डिटेल्स उसके अंदर मिलेंगी। दूसरा, इसके अंदर जो ये आप इवेंट करते हैं, इवेंट के फोटोज आप अपलोड कर सकते हैं, वीडियोस अपलोड कर सकते हैं, प्रोडक्ट के वीडियोस अपलोड कर सकते हैं। ये जितने भी अपलोड करेंगे इसका अप्रूवल चेन्नई से होगा और अप्रूवल में टाइम नहीं लगेगा, पर ये आपकी वेबसाइट पे आपके हिसाब से आप इसको डलवा सकते हैं। तो ये इसका लैंडिंग पेज है जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये इसका लैंडिंग पेज है।
तो लैंडिंग पेज में आपका ये जो डैशबोर्ड है, ये आपका डैशबोर्ड है, इसी के अंदर आपको ये सब दिखाई देगा। ये purchase summary, meeting schedule, follow up, site settings, content management, notification, my contact, chat, my info. तो ये सारी चीजें इस वेबसाइट में आप फीड करके सामने वाला, ये आपके लिए जो दिखाई दे रहा है वो वाला है जिसके पास खुद का एम आई कनेक्ट है, ये उसके लिए। पब्लिक के लिए जो वो दिख, दिख, दिखना चाहिए वो उनके लिए एक अलग अवतार इसमें दिखेगा। ये एडमिन मैं आपकी साइड से बता रहा हूँ, एडमिन साइड से आप क्या क्या कर तो इसमें आप अपना परचेज तो दिखा ही सकते हैं। ये आपका ऑटोमेटिक अपलोड हो गया, चेन्नई में किया वो चेन्नई से आपका डेटा ऑटोमेटिक अपलोड होगा।
सर पीपीटी हमें नहीं दिख रहा है सर।
हाँ,
पीपीटी हमको शेयर नहीं हुआ है।
पीपीटी शेयर नहीं हुआ, स्क्रीन शेयर हो रहा है।
नहीं, स्क्रीन वही शेयर नहीं हुआ है बस।
ओहो ओहो ओहो, अब क्या जूम की आदत चली गई ना,
<laughs>
पहले ये सब ध्यान रहता था, अभी ध्यान नहीं रहता। एक मिनट, हाँ अब शायद दिख रहा होगा।
यस सर, यस
तो इसके अंदर जैसे मैंने पहले बताया आपको, ये आपका डैशबोर्ड है। ये किसका, जिसने एम आई कनेक्ट लिया, जिसने mi digiworld लिया और टीसी से ऊपर है। तो इसके अंदर आपको dashboard, purchase summary, meeting schedule, follow up और साइट सेटिंग्स और आपका कंटेंट मैनेजमेंट, ये सारे टूल्स आपको मिलेंगे। इसमें जो कंटेंट की चीजें हैं वो सब चेन्नई से अप्रूव होके आएँगी, पर उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसके अंदर परचेजेज में आप जाएँगे तो आपका खुद का सेल्फ परचेज आपने कितना किस वीक में किया वो सब दिखेगा, ताकि आप कंफ्यूज ना रहे, ताकि यहाँ पे चार हफ्ते जीरो जीरो दिख रहा है तो तुरंत उसको कर लेना, ताकि इसके बाद आपकी टीम में ओ आर जी वन और टू में यूनिक आईडी के अगेंस्ट में कौन कौन लोग हैं, किसने किस वीक में कितना किया, ये पूरा डेटा आपको यहाँ पे मिलेगा। और मेरे ख्याल से मैक्सिमम मेल्स मेरे पास वासनिक ब्रदर की क्रिएटर ग्रुप के टीम से आते हैं डेटा के लिए, तो मेरे ख्याल से वो लोड भी अब थोड़ा सा मेरा कम हो जाएगा, क्योंकि ये सारा डेटा आपको इधर ही मिलेगा। तो ये आपके लिए बहुत बड़ा टूल है अपने बिजनेस को सिस्टमाइज तरीके से, ऑर्गेनाइज तरीके से अपनी आँखों के सामने देखते हुए जब भी टाइम मिलेगा आप इसको देख सकते हैं। प्लस ये नए आदमी को कंपनी कितने प्रोफेशनल लेवल पे काम कर रही है वो एक आइडिया देने में बहुत बड़ा काम आएगा। क्लोजिंग का ये बहुत बड़ा टूल है कि मेरी खुद की वेबसाइट है और इस वेबसाइट में मेरी पूरी जर्नी है। तो आपके टीम के मीटिंग शेड्यूल्स यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं। ये सब आपके जो भी देखेगा उसको ये सब दिखाई देगा। तो इसके अंदर टाइम, डेट, हॉल का नाम, जियो टैगिंग भी होगी इसमें। जियो टैगिंग का मतलब है कि आप इसके अंदर लोकेशन गूगल मैप के थ्रू वहाँ पे लिंक भी दिखेगा, किसी को अगर वहाँ पे पहुँचना है तो गूगल मैप का वो लिंक कॉपी करेगा और डायरेक्टली उस एड्रेस पे पहुँच जाएगा। तो ये मीटिंग शेड्यूल्स वगैरह ये सब आप इसके अंदर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। ये हो गया। इसके बाद है फिर आपका फॉलोअप, फॉलोअप मतलब अलग अलग टाइप के follow up, distributor follow up, leader follow up, prospect follow up, ये सब आप इसमें फीड कर सकते हैं और आप खुद ही इसके अंदर चेक कर सकते हैं कि मेरा फॉलोअप कितना पेंडिंग है, किस चीज़ के लिए पेंडिंग है, और ये सारा फीडिंग आप ये सब अपने खुद इसके अंदर डाल सकते हैं। तो फॉलोअप का डेटा भी आप डाल सकते हैं और आपकी टीम में अगर किसी को डलवाना है तो वो भी आप फॉलोअप का डेटा इसमें डाल सकते हैं। तो ये फॉलोअप का सारा अलग अलग टाइप का डेटा यहाँ पे दिया हुआ है। इंक्वायरी कॉल है या अपॉइंटमेंट का है या क्या किस चीज़ का है, वो सब आप कर सकते हैं। इसके बाद ये भी फॉलोअप के अलग अलग आप क्या क्या कर सकते हैं, ये सब इसके अंदर फॉर्मेट है। ये प्रोडक्ट डिस्प्ले आपको ऑटोमेटिक इसके अंदर मिलेगा, जिसके अंदर एमआरपी डीपी सब मिलेगा। सारे प्रोडक्ट के एमआरपी डीपी आपको इधर दिखाई देंगे। इसमें से कौन कौन से कोई पांच आप इसके अंदर अपलोड कर सकते हैं और इसको जब चाहे आप ग्रीन हटाएंगे तो वो हट जाएगा और इसको ग्रीन करेंगे तो वो दिखेगा। तो आपके एरिया में कहाँ पे कौन सा प्रोडक्ट हाईलाइट होना चाहिए, आपके लैंडिंग पेज के ऊपर कौन से प्रोडक्ट दिखाई दे, आपके प्रोस्पेक्ट को, आपकी टीम को, वो सब इसके अंदर आप मैनेज कर सकते हैं। हर एक पेज के आप अलग अलग बैनर बना सकते हैं आपके, जैसे ये होम पेज का बैनर है, आप आपके हिसाब से सेट कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास दूसरा बैनर जो हम सेट कर सकते हैं वो है हमारे प्रोमो बैनर्स। हम कोई भी एक बड़ा प्रोग्राम कर रहे हैं, टीम का कोई भी नाम दे रहे हैं तो उसका एक बैनर बनाते हैं, तो वो बैनर भी इसमें अपलोड कर सकते हैं। तो जो भी आदमी इस वेबसाइट को आपके थ्रू देखेगा तो उसको पता चलेगा इस डेट को इस टाइम पे ये प्रोग्राम हो रहा है, और उसका वो प्रमोशनल बैनर भी आप इसमें डाल सकते हैं। इसके बाद प्रोडक्ट के टेस्टिमोनियल्स भी आप इसमें डाल सकते हैं, कुछ टेस्टिमोनियल्स डालने हैं, इसका अप्रूवल सब बैकएंड पे चेक होने के बाद चेन्नई से आ जाएगा और ये ऑटोमेटिकली आपके जितने भी टीम के लोग हैं जिनको ये वेबसाइट का एड्रेस का पता है वो जाके चेक करके देख भी सकते हैं। तो ये आपका अपलोड किया हुआ जो जो आप कर सकते हैं, इसमें बैनर्स अलग अलग जगह के आप प्रोडक्ट के वीडियोस जैसे मैंने आपको बताया, ये सारे काम इसके अंदर आप कर सकते हैं। तो बेसिकली ये आपकी टीम का ऑनलाइन शेयर कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। ये सबसे बड़ा जो इसका बेनिफिट है। तो एक प्रोफेशनल लेवल पे ऑर्गेनाइज तरीके से हम कैसे काम कर सकते हैं, एम आई डी जी इसके अंदर ये जो एम आई कनेक्ट है ये बहुत बड़ा है। तो इसके अंदर ये जैसे वीडियोस लिखे हैं, आप फोटोज भी दिखा सकते हैं, वीडियोस भी दिखा सकते हैं, जो जो बिजनेस रिलेटेड है। ऑफकोर्स अप्रूवल चेन्नई से होगा, क्योंकि कोई भी गलत वीडियो ना डाल दे, कोई गलत बैनर ना डाल दे, इसके लिए इसका अप्रूवल चेन्नई से होने के बाद इधर आपका डिस्प्ले में दिखेगा। इवेंट्स गैलरी है आपकी, इसमें अलग अलग चीजें आप डाल सकते हैं। माई कॉन्टैक्ट्स आप अपने पर्सनल सारे कॉन्टैक्ट्स इसमें फीड कर सकते हैं और ये जितने भी कॉन्टैक्ट्स आप इधर फीड करेंगे इंटरनली इनके साथ आप चैट भी कर सकते हैं। तो चैट का ऑप्शन भी है, वो कॉन्टैक्ट के थ्रू आप चैट कर सकते हैं और वन टू वन ऐसे आराम से इसके अंदर आप चैट कर सकते हैं। तो जैसे ये इसमें डिस्प्ले में आपको दिख रहा है, वे आपको किसी आपकी उन लोगों से बात करनी है तो इसमें चैट भी कर सकते हैं, आपके टीम मेंबर से बिजनेस रिलेटेड कोई भी चैट करनी है। नोटिफिकेशन इंडेक्स भी है, नोटिफिकेशन आप भेज भी सकते हो और नोटिफिकेशन आपके पास आते भी रहेंगे। तो जो आपने भेजे और जो भी इवेंट के नोटिफिकेशन है, ये सारी चीजें आपको इसके अंदर मिलेंगी। तो ये जो एम आई कनेक्ट है।
इसका अगर आपको कोई भी सपोर्ट चाहिए तो यहाँ पे एक मेल आईडी है, आप जब मेंटेन करेंगे आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है, कुछ ये आ रहा है, इस सपोर्ट के ऊपर आप मेल करेंगे, इमीडिएटली आपका इसके अंदर जो भी रेजोल्यूशन है वो मिलेगा। तो ये एम आई कनेक्ट है जो हमारे बिजनेस को एक अलग लेवल पे लेके जाएगा। ये एम आई कनेक्ट और हॉस्पी कैश के बारे में मैंने आपको बताया, और मेरे हिसाब से ये दो एक ज़बरदस्त अनाउंसमेंट्स हैं जो हमारे बिजनेस को एक अलग लेवल पे लेके जा सकती है। तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे जितने भी लोग हैं, एम I D G world में समझाऊंगा तो आप ऑटोमेटिक इसको लेने वाले हैं, साथ में एम आई कनेक्ट जो मिलेगा इसको भी आप सही तरीके से यूटिलाइज करिए और ऑर्गेनाइज तरीके से अपना बिजनेस चलाइए। तो अब हम चलते हैं एम I D G world की तरफ। तो एम I D G world क्या है वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। और जैसे मैंने बताया इसका प्रमोशनल प्रोग्राम नागपुर में 19 तारीख हो रहा है, और इसके अलावा जब जब जहाँ जहाँ होगा वो सब आपको आपके लीडर्स के थ्रू जो मेरे से कनेक्टेड हैं वो सब इसके अंदर आपके पास वो इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। तो M I D G world basically हम जो बात करेंगे, इसको मैं फुल स्क्रीन पे ले लेता हूँ क्योंकि इसमें कोई ऐसी वीडियो है वाली चीज़ नहीं है। तो देखिए why M I D G world, क्यों हमको एम I D G world लेना चाहिए, एम I D G world क्या है, कोर्सेज क्या क्या है उसके अंदर, स्पेशल फीचर्स क्या है और उसके बेनिफिट्स क्या है एम I D G world के, ये सारी चीजें मैं आपको समझाऊंगा एक एक करके। तो सबसे पहले हम चलते कि why M I D G world, मतलब एक हमारे लिए एक कल ज्वाइन किया हुआ प्रोस्पेक्ट, आज जो सबसे बड़ी हमारी प्रॉब्लम है कि हम उस तक पहुंच नहीं पाते। अगर हम थोड़े से बीच के रैंक पे हैं या इस टाइप के रैंक पे, हम उस तक पहुंच नहीं पाते। सिस्टम हमारा जब तक पहुंचता है तब तक वो इस बिजनेस को छोड़ के जा चुका होता है। तो आज वो जो नया डिस्ट्रीब्यूटर को रिटेन करने के लिए बहुत बड़ा टूल है। आज एक कोई भी नया डिस्ट्रीब्यूटर आया, जब तक लीडर उसके पास पहुंचेगा, क्योंकि इसको जो ज्वाइन करवाने वाला है वो एक ऐसा आदमी, इसको खुद को नॉलेज नहीं है और इसको लेके आया है, और ये दोनों एक दूसरे में जो खिचड़ी पकती है इसके अंदर ये टिकेगा नहीं टिकेगा वो सब चलता है, और इसके बाद हमारा रिटेंशन हो नहीं पाता है। तो उसके सवाल क्या होते हैं, एक नया आदमी जो जुड़ेगा उसके सवाल ये होते कि अगर मैंने डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री ज्वाइन किया है तो मेरे को mi lifestyle जीटीएस में बता दिया गया, अपॉर्चुनिटी प्रेजेंटेशन में वन ऑन वन में समझा दिया, या मैं कहीं हॉल में देख के आया, तो mi lifestyle एक्चुअल क्या है, mi lifestyle का बिजनेस प्लान रिवॉर्डिंग है, ये भी उसको वहां से पता चल जाता है, इसके लिए वो इस बिजनेस में आया है। एलिमेंट्स वेलनेस और ये सब सुपर ब्रांड से ये सारी चीजें है, ग्रेट मैनेजमेंट है, लीडर, ये सब नॉलेज है। अब ये नॉलेज होने के बाद भी ये आगे नहीं बढ़ पाएगा, क्यों? क्योंकि इसके पास एजुकेशन सिस्टम नहीं है, जो मोस्टली मिसिंग रहता है, क्योंकि बॉटम लेवल पे एजुकेशन सिस्टम अगर पहुंच जाएगा तो रिटेंशन बढ़ता है। तो ये उसके पास ये एजुकेशन सिस्टम पहुंचे, तो मेरा ऐसा मानना है कि कल के बाद अगर हम किसी प्रोस्पेक्ट को बताते हैं जो सीरियसली इस बिजनेस को करना चाहता है, वो हमको आइडिया लग जाता है कौन है जो इसमें हम जबरदस्ती लेके आ रहे हैं, कौन है जो इंटरेस्ट लेके आ रहा है। तो इंटरेस्ट लेके जितने आ रहे हैं उनको तो आप एम I D G world से ही इस बिजनेस के अंदर एंट्री करवाओ कि डे वन से उसको एक ऐसा टूल मिलेगा कि वो सीरियसली वाकई अगर करना चाहता है तो ये टूल उसको सीरियसली करवाया। फिर टीम का सिस्टम आएगा, company के सब चीजें आएंगी, पर उस लेवल तक पहुंचने से पहले mi digiworld उसको वहां तक लेके जाएगा। तो उस नए डिस्ट्रीब्यूटर को चाहिए क्या, जो सीरियसली इस बिजनेस में काम करना चाहता है, वो चाहिए उसको एक स्टैंडर्डाइज्ड एजुकेशन सिस्टम, ताकि वो इनिशियली जो जोश में एफर्ट्स डालता है उसको उसका रिजल्ट मिले और प्रॉपर तरीके से सीखता हुआ वो उसमें रिजल्ट ले, और वो काम mi digiworld करवा सकता है। तो बेसिकली ये रिटेंशन का काम करवाएगा। जो भी अगर इस पैकेज को लेके आएगा या जो आज जुड़ चुका है और ये पैकेज बाद में आया, ये लेगा तो भी उसके काम में आएगा। तो ये इंपॉर्टेंट क्यों एजुकेशन सिस्टम रिटेंशन के लिए, जैसे मैंने आपको लेमैन लैंग्वेज में समझाया, बहुत सारे स्किल्स इसमें सीखेंगे तब जाके इसमें सक्सेस मिलती है। स्किल सीखने सीखने तक उस स्टेज तक आने से पहले आदमी बिजनेस छोड़ के चले जाते हैं, है ना। तो ये सारी चीजें एक नए आदमी को चाहिए, पर टाइम पे ना मिलने के कारण वो भटक जाता है, छोड़ देता है, डीमोटिवेट हो जाता है और काम करने की इच्छा रखते रखते पता चलता है कि ये बिल्कुल इंटरेस्ट छोड़ चुका है। तो mi digiworld क्या करवाएगा, ये बिजनेस भी ग्रो करवाएगा, इसके स्किल भी ग्रो करवाएगा और इसको एक प्रोफेशनल डायरेक्ट सेलर बनाएगा। तो ये mi digiworld जो रोल प्ले करेगा, ये बॉटम लेवल में रिटेंशन के लिए नए लोग जो इस बिजनेस में इस पैकेज को लेके आएंगे उनके लिए रिटेन करने के लिए बहुत जबरदस्त टूल है ये। अगर आप इसको खुद लेंगे तब आपको इसको पता चलेगा, वो उसके बारे में मैं बाद में आऊंगा। तो ये हंड्रेड परसेंट सक्सेस होने का, अगर वो सीरियसली इसको अगर इसने समझ लिया और इसके ऊपर अप्लाई किया ना कि इसके अंदर इतनी सारी चीजें हैं जो इसको एक इनिशियल लेवल पे भी चाहिए वो तो मिलती है। इसके बाद हमारे इधर ऐसे लोग भी है जो रैंक होल्डर बन जाते हैं पर कहीं ना कहीं अटक जाते हैं, कहीं ना कहीं उनका प्रोग्रेस स्लो हो जाता है, कहीं ना कहीं वो इधर उधर वो रिजल्ट नहीं लेके आ पाते जो मिलता है। तो उनके लिए भी mi digiworld लेंगे तो उनको पता चलेगा कि मैं अब आगे क्या करूं। मैं आज डायरेक्ट सेलिंग में mi lifestyle के कैरियर में इस स्टेज पे जाके यहाँ पे स्लो हो गया, नेक्स्ट स्टेप मेरे लिए क्या होना चाहिए, ये सारी चीजें आपको इसके अंदर मिलेंगी। तो बेसिकली नए आदमी के लिए तो है ही ये, जितने एग्जिस्टिंग रैंक होल्डर्स भी मैं बोलता हूं उनके लिए भी बहुत जबरदस्त टूल है। तो आज एक नए डिस्ट्रीब्यूटर को क्या चाहिए, मैं एफर्ट डालूं तो मेरे को एजुकेशन के थ्रू एफर्ट डालूंगा तो मेरे को रिजल्ट मिलेगा, वो काम mi digiworld करवा के देगा। तो mi digiworld है क्या? तो ये एक सक्सेस एजुकेशन सिस्टम है, क्योंकि इसके अंदर डायरेक्ट सेलिंग और mi lifestyle रिलेटेड ही सारा मटेरियल है। तो इसको डायरेक्ट सेलिंग जो सेलर बन के आया हुआ है, इसको एंटरप्रेनर बनाने में ये मदद करेगा इनिशियली, इसको जल्दी और फास्ट अच्छी सक्सेस दिलवाएगा क्योंकि एजुकेशन के थ्रू ये बढ़ रहा है। इसका बिजनेस का ग्रोथ तो होगा ही होगा, साथ में इसमें कुछ ऐसे कोर्सेज जो इसको पर्सनली भी ग्रो करवाएंगे। तो इस बिजनेस में जब ये दोनों चीजें साथ में चलती है तो आदमी एक अलग लेवल पे जाके बिजनेस करता है। अगर हमारा बिजनेस बढ़ रहा है और हमारा खुद का ग्रोथ नहीं हो रहा है और वो ग्रोथ दिख नहीं रहा है तो हम लीडर नहीं कहलाते। तो आज मेरे को जो लीडरशिप का जो ग्रोथ दिखना चाहिए वो सब mi digiworld आपके अंदर लाके दे सकता है। तो इसको ये प्रोफेशनल एंटरप्रेन्योर बनाएगा।
तो mi digiworld क्या करेगा, डायरेक्ट सेलर को एंटरप्रेन्योर से प्रोफेशनल एंटरप्रेन्योर बनाने में हंड्रेड परसेंट मदद करेगा। और इस चीज का मेरे को स्ट्रॉन्ग बिलीफ है कि ये काम करेगा, क्योंकि मैं इस प्रोजेक्ट को आज कम से कम छह से आठ महीने के बीच में इसके अंदर मैं घुसा हुआ हूँ। और मेरे हिसाब से मेरे को डायरेक्ट सेलिंग का जितना एक्सपीरियंस है अठारह साल होगा, ये जो इनिशिएटिव मैनेजमेंट ने लिया है, ये लोअर लेवल को रिटेन करने के लिए, मिडिल लीडरशिप जो अटक गया उसको रास्ता दिखाने के लिए और टॉप लेवल को नए आइडियाज देने के लिए बहुत जबरदस्त टूल है ये। तो इसके अंदर है क्या क्या, तो बेसिकली इसमें छह मॉड्यूल है। मॉड्यूल्स मतलब आप इसको कंपार्टमेंट समझ लीजिए या इसको डिपार्टमेंट समझ लीजिए। तो छह अलग अलग कंपार्टमेंट है इसमें। ये सारे कंपार्टमेंट में अगर हम टोटल करेंगे तो 65 हमारे पास स्पीकर है जो अलग अलग डिपार्टमेंट के लिए अलग अलग चीजें इन्होंने बताई हैं। तो 65 लोग आपको इसके अंदर सिखा रहे हैं अलग अलग डिपार्टमेंट में। 100 से ज्यादा सेशन आज की डेट में इसमें है और आने वाले महीनों में हमारे ही लीडर्स के और भी सेशन इसके अंदर आने वाले हैं। तो ये सेशंस बढ़ेंगे, लीडर्स बढ़ेंगे, कंपार्टमेंट छह रहेंगे। तो ये छह कंपार्टमेंट क्या है वो मैं आपको समझाता हूँ। मॉड्यूल वन मतलब फर्स्ट कंपार्टमेंट बेसिक्स का है। तो बेसिक्स में क्या मिलेगा, गेटवे टू सक्सेस, जो आज की रिक्वायरमेंट है। आप समझ लीजिए, मैं आपको एग्जांपल के लिए बताता हूँ। गेटवे टू सक्सेस एक ऐसी चीज है, एक नया प्रोस्पेक्ट आज अगर हमने उसको क्लोज किया है, अब वन टू वन अगर हम करने गए तो वो कुछ काम हो सकता है, नहीं तो हम सीनियर का इंतजार करेंगे। पर अगर mi digiworld इस नए प्रोस्पेक्ट के हाथ में ही लेके वो ज्वाइन करेगा तो क्या होने वाला है, गेटवे टू सक्सेस इसको मिलता है अपने नए प्रोस्पेक्ट को दिखाने के लिए प्रॉपर तरीके से। तीन लाइन में बिजनेस नहीं समझाएगा, प्रॉपर वीडियो दिखा के समझाएगा। और ये कंपोजिट वीडियो है थर्टी फोर मिनट्स का। तो गेटवे टू सक्सेस एक नए आदमी के एंगल से अगर आप सोचें कि जो आज प्लान खुद नहीं दे सकता और अपलाइन पे डिपेंडेंट है या जीटीएस हॉल के लिए डिपेंडेंट है, उसके पास एक ऐसा जबरदस्त टूल है कि किसी के घर पे जाके प्रॉपर अपॉइंटमेंट लेके सिर्फ वीडियो भी दिखाएगा तो पूरा उसको एक नॉलेज आ जाएगा। तो आज एक नया आदमी जो इस बिजनेस में आ गया उसके लिए जबरदस्त टूल है गेटवे टू सक्सेस। साथ में डिस्ट्रीब्यूटर ओरिएंटेशन प्रोग्राम है इसमें, जो आज की लीगल रिक्वायरमेंट है कि डिस्ट्रीब्यूटर को आप ओरिएंट करोगे कि ये बिजनेस क्या है, वो प्रोग्राम है इसके अंदर। तो फर्स्ट बेसिक मॉड्यूल के अंदर तीन प्रोग्राम है, code of conduct, distributor orientation और गेटवे टू सक्सेस। ये तीनों प्रोग्राम फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसमें सिर्फ आप अपना मेल आईडी और आप सिर्फ सब्सक्राइब करेंगे तो तीनों फ्री में देख सकते हैं। आप नहीं भी सब्सक्राइब करेंगे तो भी आपको ये ओरिएंटेशन सब फ्री में दिखाई देता है। तो आपको पता चलेगा कि क्वालिटी क्या है और ये जीटीएस की क्वालिटी क्या है। अब इसके अंदर लैंग्वेजेस है, उसके ऊपर मैं आऊंगा, पर ये तीनों चीजों के लिए एक रुपए दिए बिना हम तीनों चीज एक्सेस कर सकते हैं। और इसके बाद जो चौथा मॉड्यूल है बेसिक्स में, हम ये वन मॉड्यूल में जो चौथा कोर्स है वो राइट चॉइस। राइट चॉइस का मतलब है वाई mi lifestyle और वाई डायरेक्ट सेलिंग, जो हम एक बेसिक लेवल पे एक नए आदमी को सिखाते हैं। तो ये बेसिक्स के कोर्स है, जीटीएस से लेके ये नए डिस्ट्रीब्यूटर के लिए ये रामबाण है ये सारे।
अपलाइन रहे नहीं रहे, अगर ये सब उसके पास रहेंगे तो सीख भी जाएगा, जीटीएस के थ्रू समझा भी देगा, क्लोजिंग भी लेके आने के लिए सक्षम हो जाएगा। तो ये इतना बड़ा बेसिक्स का टूल हमारे नए लोगों के लिए जो बना है। तो ये मॉड्यूल वन है। राइट चॉइस का मतलब मैं फिर दोबारा बताता हूँ, why my lifestyle why direct selling. अब इसके अंदर why my lifestyle why direct selling एक स्पीकर नहीं सिखा रहा है। Why my lifestyle why direct selling south के भी स्पीकर है जो हमारे टॉप के लीडर्स हैं, ईस्ट के भी आपके टॉप के लीडर्स हैं, नॉर्थ के भी टॉप के लीडर्स हैं, वेस्ट के भी, पूरे इंडिया में जो हमारे क्रीम जो एक्सपीरियंस सक्सेसफुल लीडर्स है उन लोग का वर्जन इसमें सेशन है। तो हर एक का अपना अपना अलग अलग जो अंदाज है, अलग अलग जो उनके नॉलेज है, वो सब आपको मिलेगी। तो साउथ का अगर कोई बोल रहा है तो उसकी ओरिजिनल लैंग्वेज एग्जांपल मलयालम में है ना, तो वो मलयालम उसने बोला है, आपको डब किया हुआ उसी की लैंग्वेज हिंदी में सुनने को मिलेगा। तो आज तक जो साउथ में आपने सुना केरला में जबरदस्त बिजनेस होता है, केरला में ये लीडर का बहुत जबरदस्त ग्रोथ हो रहा है, तो उसको भी कभी सुनने का मौका मिले, वो कभी मिलने वाला नहीं, क्योंकि उसको लैंग्वेज नहीं आती जो आपको समझ में आती। तो एम I digiworld आपको वो कन्वर्ट करके दे रहा है। तो इतना बड़ा काम होने वाला है। जैसे एग्जाम्पल के लिए आज की डेट में आ, हमारे एरिया में मोहनन सर है ना, डॉक्टर मोहनन डायमंड है, और उनका जो ग्रोथ है वो देख के लोग बहुत इंस्पायर होते हैं। मेरे को बोलते हैं सर मोहनन सर पर प्रॉब्लम ये है कि वो सिर्फ तमिल और मलयालम ही बात करते हैं। तो अब मोहनन सर को आप एम I D G world में हिंदी में बात करते हुए सुनोगे। अब ये कितना बड़ा हो गया। अब जैसे यहाँ पे हमारे कदम साहब है, ये आइकन है। अब साउथ वालों को नाम पता है, पर कदम साहब की सुनने की जो इच्छा है वो पूरी नहीं हो पाएगी, क्योंकि कदम साहब को मलयालम और तमिल नहीं आती। तो आज कदम साहब के जो सेशन है वो मलयालम में उधर सुन सकते हैं। तो मेरे बोलने का मतलब क्या है कि जो बेनिफिट साउथ वालों को नॉर्थ की भाषा का हो रहा है, वही नॉर्थ और हिंदी स्पीकिंग बेल्ट को जो आज तक वो नहीं सुन पाए स्पीकरों को, उन सबका नॉलेज लेने का आज बहुत बड़ा। तो ये फर्स्ट थ्री कोर्सेज जो है वो फ्री टू व्यू है। राइट चॉइस सब्सक्रिप्शन लेने के बाद ही आप देख सकते हैं, जिसमें उसका मतलब है why my lifestyle why direct selling. Module two मतलब कंपार्टमेंट टू, तो इसके अंदर चालीस लेक्चर है। चालीस लेक्चर में किस किस टॉपिक को कवर किया गया वो मैं बताता हूँ। फर्स्ट है स्टार्ट राइट फ्यूचर ब्राइट। तो इसको अगर मैं आपकी भाषा में समझाऊं तो ये four basics of direct selling, जैसे हम स्टार्टिंग में list building, contacting, follow up, closing, ये सारी चीजें आपको स्टार्ट राइट फ्यूचर ब्राइट में हमारी कंपनी के टॉप के लीडर्स बता रहे, अलग अलग टेक्निक सिखा रहे, अलग अलग चीजें बता रहे। तो आज एक जो नया आदमी है जो इस बिजनेस में आया या जो पुराना है उसको भी नए आइडियाज मिलते हैं अपनी टीम को बताने के लिए। तो ये जो स्टार्ट राइट फ्यूचर ब्राइट है, ये फोर बेसिक्स ऑफ बिजनेस। तो फोर बेसिक्स आपको पता ही है। अब एक नए आदमी के पास हाथ में ये टूल मिले और इसको बताने के लिए पांच सात लोग टॉप के लोग इसको समझा रहे हैं, वो भी उसके मोबाइल पे, तो कितना बड़ा टूल आज सीखने के लिए, सीखने वाले के लिए मिला है।
अगर आप उस चीज को इमेजिन करेंगे तब आपको पता चलेगा कि कितना बड़ा टूल मैं लेके आया, company लेके आई जो मैं मेरे लोगों को दे सकता हूँ। और ड्रीम बिग का मतलब क्या है? ड्रीम्स एंड गोल्स। ये भी सब हम नॉर्मल ट्रेनिंग में भी आप, आपके लीडर्स कवर करते हैं, टुडे में भी कवर करते हैं। अब ड्रीम बिग का मतलब है ड्रीम्स एंड गोल्स। तो इसमें ड्रीम्स एंड गोल एक लीडर ने नहीं सिखाया, साउथ के लीडर ने भी दो तीन ने बताया, वेस्ट के लीडर्स ने भी बताया, नॉर्थ के लीडर्स ने भी बताया और वेस्ट ईस्ट के लीडर्स ने भी मतलब ये जो जिन्होंने करके दिखाया वो अपना नॉलेज बता रहे कि क्यों ये चीजें इंपॉर्टेंट है। और आपको वो फ्लेवर जो अलग अलग मिला, जैसे मैं एग्जांपल के लिए बताता हूँ, इसमें जो लैंग्वेजेस है, इंग्लिश लैंग्वेज आपको मिलेगी, हिंदी लैंग्वेज मिलेगी, तमिल मिलेगी, मलयालम मिलेगी। अब एग्जाम्पल के लिए मोहनन साहब बोलते हैं, तमिल में बात करते हैं, तो मोहनन साहब ने जो तमिल में बोला वो आपको हिंदी में सुनाई देगा। कदम साहब ने जो हिंदी में बात किया वो तो आपको समझ में आएगा ही आएगा, पर तमिल वाले को कदम साहब का मलयालम तमिल वर्जन सुनने को मिलेगा। अगर आपको एक छोटा सा नमूना देखना है कदम साहब का तो मैं आपको दिखा सकता हूँ, मैंने पिछली मीटिंग में भी दिखाया था। उम्मीद करता हूँ कदम साहब नाराज नहीं होंगे। एक सेकंड मेरे को आप देंगे तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये आपको एक झलक दिखा रहा हूँ मैं, ये कदम साहब का ड्रीम्स एंड गोल का एक सेशन उन्होंने हिंदी में दिया था।
പറ്റും. കാരണം ആ ലക്ഷ്യങ്ങൾ നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ ഒരുപാട് മാറ്റങ്ങൾ കൊണ്ടുവരാറുണ്ട്, ചേഞ്ചുകൾ വരുത്താറുണ്ട്. അങ്ങനെ നമുക്ക് ഒരുപാട് മുന്നേറാൻ സാധിക്കും. അപ്പോ ഇന്നത്തെ എന്റെ ടോപ്പിക്കാണ് ഗോൾ. അപ്പോ ഡെഫിനറ്റ്ലി ഗോൾ എന്ന വാക്ക് വളരെ ചെറുതാണ്.
अब मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा मैं क्या बोल रहा हूँ। तो आज साउथ वालों को कितना बड़ा एडवांटेज है कदम साहब के सुनने का, उसी तरह साउथ के लीडर को आप सुनेंगे तो आपको एक नए नए एंगल और नई नई चीजें और मोटिवेशन मिलेगा। तो ये जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था वो इसमें आया। एक सेकंड में वो पीपीटी दोबारा लेके आता हूँ, एक सेकंड आप मुझे दीजिएगा। हम्म। हम लोग इसके ऊपर थे, ड्रीम बिग अचीव बिग, आपको अलग अलग speak, seven hours of direct selling. अब ये एक ऐसी चीज है कि कोई इसको समझ लेगा चार लोगों से अलग अलग एंगल से, तो उसको पूरी डायरेक्ट सेलिंग में सक्सेस कैसे बनना है सारी चीजें समझ में आ जाएंगी, क्योंकि इसमें सारे टॉपिक कवर हो जाते हैं। इसमें रीपर्चेज, रिटेलिंग, रिटेंशन, जो हमारे फोर आवर्स थे इसको mi lifestyle की तरफ से सेवन आवर में कर दिया, इसमें दो आर और तीन आर और जोड़ दिए। इसमें रिलेशनशिप, रिकॉर्ड मेकिंग, ये सब क्यों इंपॉर्टेंट है, किस तरह से इसको किया जाए, ये सारे के सारे seven hours of direct selling एक कोर्स है जिसके अंदर अलग अलग पूरे इंडिया से स्पीकर्स को बुलाया गया, जो जो एक्सपर्ट थे उनसे ये बुलवाया गया। Art of prospecting, art of prospecting का मतलब लिस्ट कैसी बननी चाहिए, फिर लिस्ट बनने के बाद किस टाइप से आइडेंटिफाई करके किस तरह से इनवाइट करना, किस तरह से बिज़नेस में लेके आना। हमारे सलील मैथ्यू सर का एक पर्सनलाइज्ड उनका एक घंटे का सेशन इसके अंदर है, आर्ट ऑफ प्रोस्पेक्टिंग का। इसके बाद उन्हीं का एक और सेशन है माइंड सेट फॉर ग्रोथ। इस बिज़नेस में और लाइफ में आगे बढ़ने के लिए माइंडसेट किस स्टेज पे कैसा होना चाहिए, उसके ऊपर एक सेशन है। अब ये सब चीजें आपको नॉर्मली कहीं मिलेंगी नहीं, ये जो भी मिलेगा वो आपको सिर्फ एम I digiworld के ऊपर वो चीज मिल रही है जिसकी आपको खोज थी, जिसकी आपको जरूरत थी और जिसकी जरूरत आज मेरे बिज़नेस में जो भी आएगा उसको भी बहुत जरूरत, अगर ये उसकी वैल्यू समझ के अगर इसने ले लिया तो ये आगे जाके मेरे बिज़नेस में टिकेगा। साथ में रैंक एडवांसमेंट के भी कोर्सेज है। रैंक एडवांसमेंट मतलब कैसे है, तीन टाइप के रैंक एडवांसमेंट के कोर्सेज है और सेम वही है, हर एक कोर्स को तीन से चार स्पीकरों ने लिया है और पूरे इंडिया में, और ये तादाद बढ़ने वाली है। तो डीटीसी डिस्ट्रीब्यूटर टू टीसी कैसे बनना, तो जितने डिस्ट्रीब्यूटर जो टीसी बनने के लिए आगे भाग रहे, किस तरह से टीसी बनना है, चार पाँच गुरु है जो इनको समझा रहे कि ये ये करो तो तुम टीसी बन जाओगे, ये ये करो तो तुम टीसी बन जाओगे। सबका अलग अलग टेक्निक, सबके अलग अलग तरीके, ये सब सीखने को मिलता है। जो टीसी और एसटीसी के बीच के रैंक वाले हैं, किस तरह से उनको एसटीसी टच करना है, ये सारी चीजें मास्टर लोग सिखा रहे हैं। जिन लोगों ने करके दिखाया, जिन्होंने टीमों में करके दिखाया, वो सब आपको वो तरीके बताएँगे किस तरीके से आपको आगे बढ़ना है। जो लोग एसटीसी हो चुके, जिनको एनटीसी बनना है, आरटीसी को एनटीसी बनना है, वो भी इसके अंदर अलग अलग स्टेप लाइफ में क्या रोल होने चाहिए, इस स्टेज पे किस तरह से काम करना चाहिए, लीडरशिप के रोल क्या है, ये सारी चीजें आपको इसके अंदर विद टिप और विद प्रैक्टिकल ट्रेनिंग आपको सब इसमें मिलेगा। तो आपको समझ में आएगा कि कोई भी आदमी हो, चाहे वो डिस्ट्रीब्यूटर हो, चाहे वो एनटीसी हो, इस पैकेज के थ्रू वो एक अलग नॉलेज लेके इस बिज़नेस के अंदर आएगा और ये सारी चीजें लैपटॉप या मोबाइल के ऊपर मिल सकती है। तो ये जो नया अवतार है, मेरे ख्याल से इस बिज़नेस में mi lifestyle को एक अलग लेवल पे लेके जा सकता है, ये इस टाइप का पैकेज है। तो मॉड्यूल थ्री हमारा तीसरा कंपार्टमेंट है एक्सपर्ट प्रोडक्ट नॉलेज। तो प्रोडक्ट नॉलेज एक्सपर्ट मतलब कौन? साइंटिस्ट लोग। और हमारे साइंटिस्ट कौन है? डॉक्टर डी बी नारायण और के के राजेश। तो इनका तीन घंटे का आपस में एलिमेंट्स के ऊपर, प्रोडक्ट के ऊपर क्या करना है, कैसे करना है, क्यों ये किया, क्यों वो किया, जो आज तक नॉलेज किसी को नहीं है, वो नॉलेज तीन घंटे का इन दोनों की बातचीत में आपको मिल सकता है। तो इसके अंदर और इन डेप्थ नॉलेज चाहिए, इसके लिए ये हमको डायरेक्ट साइंटिस्ट लोगों का एक सेशन है इसके अंदर तीन घंटे का। तो इसके अंदर जैसे मैंने पिछले सेशन में भी एग्जांपल दिया था कि जैसे हमारे एक आईटीसी लीडर थे जिनका साउथ में एक टीम था, है ना, अब वो टीम क्यों काम नहीं कर पाए? क्योंकि ये वाले लीडर को साउथ की लैंग्वेज नहीं आती थी और साउथ में जो बिज़नेस चल रहा था वो लोग अपनी टीम के लिए एक सिस्टम बना के रखे थे, इसके लिए एंटर नहीं कर पा रहे थे, तो इसके लिए सर्वाइवल बहुत मुश्किल हुआ था। पर अब यही एम I digiworld के थ्रू वही साउथ के लोग अपनी भाषा में पूरे इंडिया के सारे लोगों को मलयालम में सुन सकते हैं। अभी कितना बड़ा टूल हो गया आपके लिए, आप सोचिए। अगर आज आपको आसाम में बिज़नेस डेवलप करना है या आपको साउथ में बिज़नेस डेवलप करना है तो आज एम I D G के थ्रू आप सारा नॉलेज उनको दे सकते हैं। सारी की सारी चीजें उसको वो मिल जाएँगी जो आप उम्मीद करते कि अगर ये मेरी भाषा जानता तो मैं दे देता, या मेरा लीडर उसकी भाषा जानते तो मैं दे देता। तो ये सारी चीजें आपको मिलेंगी। तो इसमें प्रोडक्ट नॉलेज आ गया। हमारे डॉक्टर मोहन बेलगांववार का इन डेप्थ एग्रो का पूरा जो नॉलेज है उन्होंने इस सेशन में दिया हुआ है। डॉक्टर मोहन का भी सेशन है, तो प्रोडक्ट का साइंटिस्ट लोगों का वर्जन भी आपको इसके अंदर मिलेगा। ये मॉड्यूल थ्री है। और इसके बाद company ट्रेनर, जैसे हमारी श्वेता राय मैडम हो गई, साउथ में हमारी एक डॉक्टर अंजीता करके है उनके, और वही लैंग्वेजेस में आपको सब मिलेंगे। तो 20-20 मिनट के हर एक प्रोडक्ट के इन डेप्थ क्या बेच, क्या चीज है ये, किस तरह सेल का क्या इसका जो ये सारा का सारा आपको ऑनलाइन इसके अंदर। अब आप ये सोचिए, ये चीजें अगर एक नए बॉटम लेवल के डिस्ट्रीब्यूटर को मिल गई तो आज प्रोडक्ट ट्रेनिंग कब होगी, जब होगी तब होगी, पर ये नॉलेज लेके आज रिटेलिंग तो स्टार्ट कर सकता है। हमारे जितने मिडिल लेवल लीडर्स जो आज उम्मीद करते कोई आके ट्रेनिंग दे दे, कोई दे दे, ये खुद ट्रेन होके अपने लोगों को ट्रेनिंग दे सकते हैं। क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि रिक्रूटमेंट के साथ में प्रोडक्ट ट्रेनिंग बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो ये सारी चीजें एम I D G world यहाँ पे पूरी कर सकता है। तो फोर्थ है हमारा जो कंपार्टमेंट है या मॉड्यूल आप बोले, इसमें तीन ब्लॉकबस्टर प्रोग्राम है। तो सबसे पहला है इसके अंदर ये पर्सनल ग्रोथ। देखिए अब तक जो बात चल रही थी बिजनेस कैसे अपनी टीम में बढ़ाना है, अब होता है कि मैं आज एक कोई लेवल पे हूं इस बिजनेस में तो मेरे को अपने आप को अपग्रेड करना है और मेरे को कुछ ना कुछ अपने बिहेवियर में, अपने तौर तरीके में, अपने चाल चलन में, अपने दिखावे में कुछ ना कुछ चेंजेस लेके आना पड़ेगा, तब मैं लीडरशिप का रोल ले सकता हूँ। तो वो सारे प्रोग्राम इधर आपको मिलेंगे। एनएलपी मतलब न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग, बहुत सारे लोगों ने सुना भी होगा, बहुत सारे लोगों ने नहीं सुना। पर ये आप अगर बाजार से लेने जाएंगे, मैं आपको एक सिंपल एग्जाम्पल बताता हूँ। मैं तो मेरे पास खुद मेरे लैपटॉप के ऊपर दो कोर्स है और ये फॉरेन के कोर्स हैं एनएलपी के। मैं अभी तक देख नहीं पाया, वो अलग बात है, पर मैंने दो सेशन देखे तो मेरा क्यों उधर से मन हट गया, क्योंकि वो एक जनरल बातें कर रहे हैं जो मेरे को कनेक्ट नहीं हो रही मेरे बिजनेस को लेके। अब ये जो एनएलपी कोर्सेज होंगे ना, ये जो टेक्निक और टिप्स बताएंगे, डायरेक्ट सेलिंग को लेके आपको सिखाएंगे जो आपको वर्ल्ड में कहीं नहीं मिलने वाली। इसी इंडस्ट्री को लेके, my lifestyle को लेके आपको ये एनएलपी की टेक्निक जो आपको एक नया स्किल देगी जिसमें आप लीडरशिप का रोल प्ले कर सकते हैं। इसके अंदर डिजिटल मार्केटिंग, ये दूसरा ब्लॉकबस्टर प्रोग्राम है डिजिटल मार्केटिंग। तो डिजिटल मार्केटिंग आज का क्रेज है।
अपने बिज़नेस में डिजिटल मार्केटिंग को किस तरीके से यूज़ किया जाए। डिजिटल मार्केटिंग के बाज़ार में भी कोर्स है, पर डायरेक्ट सेलिंग को लेकर कोई नहीं समझाएगा। डिजिटल मार्केटिंग डायरेक्ट सेलिंग में कैसे यूज़ करना है, ये सारी चीज़ें आपको ये डिजिटल मार्केटिंग के कोर्स में एफबी के पोस्ट, इंस्टाग्राम के पोस्ट, मतलब ये सारे जो ट्विटर, ये सारी मार्केटिंग कैसे करनी चाहिए, टूल्स क्या है, टेक्निक क्या है, ये सारी नॉलेज आपको मिलेगी। तो चाहे आप आईटीसी हो, चाहे आप टीसी हो, आप अपने आप को अपग्रेड करना चाहते हैं तो ये तीन ब्लॉकबस्टर प्रोग्राम आपको पूरी तरह अपग्रेड कर देंगे। तीसरा क्या है इसमें, पर्सनैलिटी डेवलप, मेरे को अपने पर्सनैलिटी को कैसे डेवलप करना है। अब ये जो चीज है ना, ये टेलर मेड डायरेक्ट सेलिंग के लिए और mi lifestyle के लिए, ये सबसे बड़ी बात है। पर्सनैलिटी डेवलपमेंट दुनिया में कहीं पे भी मिल जाएगा कोर्स, पर उसमें से आप ट्वेंटी परसेंट ही उठा पाओगे अपने काम का। यहाँ पे जो मिलेगा आपको हंड्रेड परसेंट आपके काम का मिलेगा, आपकी इंडस्ट्री का मिलेगा, और आपसे मिलते जुलते जो आप काम कर रहे हो उसके अंदर आपको टिप्स मिलेंगी। कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी होनी चाहिए, आज मैं एक लेवल पे हूँ, किसी और तरीके से बात कर रहा हूँ, जब मैं अपग्रेड हो जाऊँगा इस बिजनेस में, रैंक एडवांसमेंट ले लूँगा, तो मेरा कम्युनिकेशन स्किल एक अलग लेवल का होना चाहिए। मेरे को स्ट्रेस मैनेज करने को आना चाहिए, क्योंकि अब मेरे को बहुत सारे लोगों को डील करना है। टाइम को मैनेज करना आना चाहिए, क्योंकि टीम बहुत बड़ी है, सब जगह टाइम देना, तो किस तरह प्रोडक्टिवली फैमिली को भी टाइम दे, पर्सनल टाइम भी दे, बिजनेस टाइम भी दे, ये सब चीज आपको सिखाई दे, सिखाई जाएँगी। और साथ में सेल्फ लीडरशिप। तो ये तीन चीज ऐसी है कि मतलब mi lifestyle में हो तो जबरदस्त काम होने ही होने वाला, नहीं भी होगा तो उसके लिए ये बहुत बड़ा काम करेगा। तो एनएलपी आज अगर आप एक प्रोफेशनल किसी से करने जाएँगे तो पाँच पाँच लाख रुपए लेते हैं। यहाँ पे आप ग्यारह हजार का एमआईडीजी का लोगे तो वो जो डायरेक्ट सेलिंग के कोर्सेज मैंने आपको बताए वो तीनों कंपार्टमेंट मिलने ही मिलने वाले हैं, ये चौथा भी मिलेगा। ये भी सब उसी सब्सक्रिप्शन में आपको एक साल के लिए मिलता है। तो आप सोच के देखो कितना बड़ा काम होता है। तो ये जितने भी है expert trainers direct selling business related आपको सिखा रहे हैं, ये सबसे बड़ी बात है। इसके पीछे जो सबसे बड़ा हाथ है वो है हमारे के के राजेश सर का। तो उनकी गाइडेंस में, उनके बताए हुए तरीके से ये सारे प्रोग्राम कंडक्ट हुए। तो इससे आपको अंदाजा आएगा कि क्वालिटी क्या होगी इसकी। अब हम पांचवें मॉड्यूल की तरफ चलेंगे तो ये है टॉक शोज। टॉक शोज मतलब किसके? हमारे टॉप के लीडर्स के, जो अचीवर्स है, जिनको आप आइकन्स मानते हो, उन सबके टॉक शोज है। इसमें सारे कवर नहीं हुए, मुश्किल से बीस परसेंट ही कवर हुए, पर ये बीस परसेंट में भी पच्चीस शो बने हैं। आने वाले टाइम में ये पच्चीस सौ पचास शो हो जाएँगे, जो बाकी के बच गए उनको भी हम इस प्लेटफॉर्म पे लेके आएँगे। आप उनसे भी मोटिवेट होंगे, आपकी टीम उनसे भी मोटिवेट होगी, और आपको एक नया मटेरियल सीखने के लिए, मोटिवेट होने के लिए मिलेगा। तो ये अलग अलग टाइप के टॉक शोज है। तो इसके अंदर mi lifestyle के जो टॉप क्रीम है वो आई हुई है, जिनका आपने नाम सुना है, हो सकता है बहुत सारे लोगों ने कभी उनको सुना नहीं होगा, पर नाम सुना है, वो सब आपको सुना यहाँ पे दिखाई देगा। तो उनकी सक्सेस स्टोरीज, टिप्स, नए लोगों को क्या एडवाइस, रैंक होल्डर्स को क्या एडवाइस, कहाँ पे अटक गए क्या है। तो इसमें छह कैटेगरी है। इसमें आइकॉनिक लीडर्स, आइकॉनिक लीडर्स मतलब कैसे, जैसे हमारे कदम साहब हो गए, वासनिक ब्रदर्स हो गए, किशोर अरे साहब हो गए, इस टाइप के लीडर्स आके अपनी लाइफ की स्टोरी, डायरेक्ट सेलिंग की स्टोरी, mi lifestyle की जर्नी, कहाँ पे आप हुआ, कहाँ पे डाउन हुआ, कहाँ पे वो निराश हो गए, किस चीज से वो मोटिवेट हुए, जहाँ पे हो सकता कहीं ना कहीं उस मोड़ पे आज आप हो, आज आप उनको सुनोगे तो खुद मोटिवेट होगे और उनको एग्जाम्पल बना के आगे बढ़ोगे। तो ये बेसिकली एक पीपीएसएस प्रोग्राम है टॉप के लीडर्स का। अब आप समझो कि टॉप में जो साउथ के लीडर्स हैं उनको भी आपको सुनने को मिल रहा है, वो अपने परिस्थितियों में किस तरह से जूझे, किस तरह से बाहर आए, आप सोच के देखो कितना बड़ा ये मोटिवेटिंग चीज है खुद के लिए। मैंने तो खुद ये रिकॉर्डिंग भी देखी है, मैं रिकॉर्डिंग के टाइम पे रहा हूँ, मैं खुद ही मोटिवेट हो गया और वहां पे मेरे को लगता था मेरे को डायरेक्ट सेलिंग में फिर से उतरना चाहिए, वो तो मैं उतरा ही हुआ हूँ, पर फिर भी ये इतना जबरदस्त चीज मैं आपको बताता हूँ, के के राजेश साहब तक मोटिवेट हो गए, इतना जबरदस्त इसके अंदर क्वालिटी जो हमारे लीडर्स ने दिया है। वुमेन प्रेनर, इतनी सारी लेडीज आज वासनिक ब्रदर्स की टीम में है, तो लेडीज लोगों ने क्या स्ट्रगल फेस करी, स्ट्रगल से कैसे बाहर आए, आज सक्सेस कैसे बने, ये सारे टिप्स, सारी एडवाइस, ये सब इसके अंदर मिलती है। इंस्पायरिंग कपल्स, इंस्पायरिंग कपल्स मतलब कैसे है, जो मियाँ बीवी की जोड़ी काम कर रही, क्यों मियाँ बीवी की जोड़ी आज सक्सेसफुल है, तो इसमें बीवी का साथ या हस्बैंड का साथ कितना जरूरी है, ये सब हमको पता चलता है। मैं तो इतना ही जानता हूँ, यहाँ पे जितने भी लोग आज अकेले काम कर रहे हैं, एम आई digiworld सब्सक्रिप्शन लेके अपने बेटर हाफ जो भी है, आज मेल है तो फीमेल, फीमेल है तो मेल, अपने हस्बैंड या अपनी वाइफ साथ में ये देखेंगे ना, तो कहीं ना कहीं ये जो दूसरा इस बिजनेस से बाहर है वो इस बिजनेस में आपको सपोर्ट देने के लिए आ जाएगा। इनकी बातें सुन के कि जब हम भी इनके साथ में हाथ साथ मिलाएंगे तो ये हमारे घर का प्रोग्रेस और हमारे बिजनेस का और हमारा सक्सेस का जर्नी और भी फास्ट हो सकता है। टुडेज यूथ मतलब कम उम्र के लोग mi lifestyle के अंदर किस तरीके से इतना बड़ा बड़ा अचीवमेंट करके बैठे हुए, साउथ से लेके नॉर्थ से लेके वेस्ट से लेके ईस्ट से लेके सारे के सारे जो टॉप के हमारे यूथ है जिन्होंने जबरदस्त एक प्रोग्रेस किया, जो एग्जाम्पल है, उन सब के आपको टॉक शो इसके अंदर मिलेंगे। जिंदगी मिलेगा ना दोबारा, ये आप अपने प्रोस्पेक्ट को भी दिखा सकते हैं कि देखिए ये आज नॉमिनेशन फैसिलिटी के पीछे आप इनके मुंह से सुनिए, इनके मुंह से सुनिए कि आज इनके जो बिजनेस करने वाले नहीं रहे पर आज भी फैमिली सेटल्ड है और वेल सेटल्ड है, फाइनेंशियली कोई कमी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इस नॉमिनेशन फैसिलिटी के पीछे। तो ये आपको भी मोटिवेट करेगी सारी जिंदगी mi lifestyle करने के लिए, और जिसको भी आप दिखाओगे वो भी mi lifestyle में आने के लिए मोटिवेट होगा और सारी जिंदगी काम करने के लिए मोटिवेट होगा। इंस्पायरिंग लेजेंड्स, इंस्पायरिंग लेजेंड्स मतलब टॉप क्रीम जिसको बोलते हैं, राजेश यादव साहब, मुबीन मोहम्मद जी, दयालन साहब, हमारे टॉप के डायमंड, सबका लाइफ स्टोरी, जीरो से हीरो कैसे बने आप ये समझ लो, कहाँ कहाँ पे ये अटके। तो आज राजेश यादव साहब का इसके अंदर पूरा 55 मिनट्स का एक उनकी पूरी लाइफ जर्नी जो आज तक आपने स्टेज पे जो सुना है उससे बिल्कुल एक अलग पहलू जो उन्होंने इसके अंदर बताया, और उससे अंदर आप खुद मोटिवेट भी हो सकते हैं, सीख भी सकते हैं और अपने आप को इस बिजनेस में आगे भी लेके जा सकते हैं। तो ये जो 25 टॉक शोज है तो ये मलयालम वालों ने जो टॉप में बात करी तो उसकी भी हिंदी आपको मिलेगी। तो ये जो है ये हमारा फिफ्थ मॉड्यूल है और ये सब आप आपके लैपटॉप या मोबाइल पे ट्वेंटी फोर इंटू सेवन जब आपके पास टाइम है तब आप देख सकते हैं। और लाइव कोर्सेज और फैमिली का मतलब ये हमारा सिक्स्थ कंपार्टमेंट, इसका मतलब ये है कि जो mi digiworld के पुराने अवतार में जो उनतीस कोर्सेज थे वो सब आज भी एग्जिस्टिंग हमारी बाकी की फैमिली के लिए भी है, जिसमें कुकिंग हम अपनी फैमिली में बोल सकते हैं कि तुम सीखो, डांस म्यूजिक की जो सीखना सीख सकता है, हेल्थ फिटनेस किसी को चाहिए कोई इसमें से ले सकता है, स्पोर्ट्स, फोटोग्राफी, lifestyle हॉबीज जो पहले चल रहा था वो एडिशनल हमको इसमें उसी सब्सक्रिप्शन में मिलेगा। तो ये पॉपुलर कोर्सेस है जो हमने पिछले डेढ़ सालों में समझा कि लोग सबसे ज्यादा कौन-कौन से कोर्स के लिए इंटरेस्ट रख रहे हैं, वो कोर्स रिटेन कर दिए। तो 29 प्लस ऐसे कोर्सेज है जो इसी पैकेज में आपको एडिशनल मिलेंगे। तो ये छह मॉड्यूल्स के अंदर mi digiworld है। अब सर्टिफिकेशन के ऊपर आते हैं तो आप डायरेक्ट सेलिंग में चार सर्टिफिकेट ले सकते हैं। डायरेक्ट सेलिंग कोर का जब आप इसके अंदर सारे कोर्सेज कर लेंगे, या एनएलपी का कोई कोर्स कर लेंगे, या डिजिटल मार्केटिंग या पर्सनल ब्रांडिंग का, तो आपको एक मल्टीपल चॉइस का क्वेश्चन आंसर है वो उसको ऐप के अंदर ही आपको आंसर करना है। अगर आपने ये सब सुने होंगे तो आपके लिए कोई मुश्किल नहीं होगी। क्वेश्चन मुश्किल नहीं है, आसान भी नहीं है। तो जिसने नहीं सुना उसके लिए मुश्किल है, जिसने सुन लिया, जिसने समझ लिया इन कोर्सों को, उसके लिए बहुत आसान है। तो उसके लिए आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, हर एक डायरेक्ट सेलिंग कोर्स का एक सर्टिफिकेट मिलेगा, एनएलपी का एक सर्टिफिकेट मिलेगा, और जो चार सर्टिफिकेट ले लेगा उसको एक मास्टर सर्टिफिकेट मिलेगा। तो ये अचीवमेंट का सर्टिफिकेट है और ये प्रोफिशिएंसी का सर्टिफिकेट है। तो ये वाला जो सर्टिफिकेट है लेवल वन, ये कैसा दिखता है मैं आपको दिखाऊंगा। लेवल टू के बारे में मैं आपको बताता हूँ। इसमें हम स्किल इंडिया के साथ बातचीत में है, जिसमें मेरे हिसाब से 95% जो सर्टिफिकेट मिलेगा उसमें स्किल इंडिया और आपका नाम और company मैनेजमेंट का और राशि वगैरह का सबका नाम इसके अंदर आएगा। तो वो उसके ऊपर बातचीत चल रही है, within five to seven days ये क्लोज हो जाएगा। तो लेवल टू जो है वो स्किल इंडिया के टाइप का सर्टिफिकेट, उस लेवल का सर्टिफिकेट, और ये वाला जो आपको एक यूनिवर्सिटी टाइप का ये, ये सर्टिफिकेट है जो मैं आपको बता रहा हूँ, इसके अंदर mi digiworld हार्वेस्ट और आपने कौन सा कोर्स किया और आपका नाम क्या है, ये सब डिटेल आएंगी। तो इस टाइप के जो चार कोर्स करेगा वो मास्टर सर्टिफिकेट के लिए जा सकता है। उसमें भी क्वेश्चन आंसर होंगे, उसमें अगर पास कर लिया तो उसको स्किल इंडिया का जो हमको पहले सर्टिफिकेट मिला था तकरीबन उसमें उस टाइप का ही सर्टिफिकेट हमको अपने खुद के रिकॉर्ड के लिए मिलेगा। तो ये भी ऐप के ऊपर ही आपको क्वेश्चन आंसर देना है। तो ये सेकंड लेवल का सर्टिफिकेट भी आप ले सकते हैं। तो इसके अंदर स्पेशल फीचर्स क्या है, रिकॉर्डेड वर्जन। रिकॉर्डेड वर्जन का सबसे बड़ा फायदा क्या है कि आप रात को दस बजे सुन लो या सवेरे छह बजे सुन लो, दोपहर को सुन लो, शाम को सुन लो, जब आपको ठीक लगे, जब आपके पास टाइम है आप इसको सुन सकते हैं। ये सबसे बड़ा फायदा है। लाइव कोर्सेज में तो हमको उस टाइम पे अटेंड करना पड़ता है, टाइम नहीं होगा तो मिस हो जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप रिकॉर्डेड वर्जन हैं सारे, सब सुन सकते हैं।
मेनी लैंग्वेजेस मेनी लैंग्वेजेस का मतलब क्या है? अभी फ़िलहाल इंग्लिश, हिंदी, मलयालम, तमिल, इसके बाद जो ऐड होने वाली लैंग्वेजेस जो पाइपलाइन में है, वो है बंगाली और आसामीज। अगर हम इनको पकड़ेंगे और एक कन्नड़ा ऐड करेंगे तो पूरा इंडिया कवर हो जाएगा इसके अंदर। कहीं ना कहीं हर एक स्टेट में इनमें से कोई ना कोई एक भाषा बोलती हुई आपको मिलेगी। तो ये आने वाले टाइम में ये तीन लैंग्वेज और इसके अंदर ऐड होंगे। सर्टिफिकेशन मैंने आपको बताया दो लेवल का, लेवल वन, लेवल टू। और इसमें सिखाने वाले कौन है? सिखाने वाले कोई इंडस्ट्री के वैसे नहीं है, जैसे नॉर्मली चलता है इंडस्ट्री की बातें हो रही है, विदाउट इंडस्ट्री के मोटिवेटर बैठे हुए। यहाँ पे mi lifestyle के आपके टीचर्स और mi lifestyle की बातें करेंगे और mi lifestyle के नाम लेके और mi lifestyle में उन्होंने क्या किया और आपको क्या करना चाहिए, वो सब इसके अंदर है। और साइंटिस्ट और ट्रेनर्स की जो प्रोडक्ट नॉलेज है, आप एक्सपर्ट फैकल्टी का ट्रेनिंग मिलने वाला है। ये बहुत बड़ी चीज है जो फिजिकली पॉसिबल ही नहीं हो पाता, वो आपको ऑनलाइन अब आपके हाथ में आपके टाइम पे। और जैसे मैंने बताया why my lifestyle why direct selling, तो एक स्पीकर बात नहीं कर रहा है, पाँच छह स्पीकर बात कर रहे हैं। आने वाले तीन महीने के बाद देखेंगे तो ये सात स्पीकर से बढ़ के पंद्रह स्पीकर हो जाएँगे। तो एक आदमी को वाई माई डायरेक्ट सेलिंग सुनना है तो उसमें से वो सबको सुन लेगा, तो वाई mi lifestyle और वाई डायरेक्ट सेलिंग जिंदगी में वो भूलेगा ही नहीं। तो अलग अलग फ्लेवर, एक ही टॉपिक पे अलग अलग लीडरों के एंगल, अलग अलग टिप, अलग अलग टेक्निक्स, ये सारी चीजें आपको मिलेंगी। साथ में ग्रुप एक्सीडेंट पॉलिसी मिलेगी जो भी एम आई डिजी वर्ल्ड लेगा। तो एम आई डिजी वर्ल्ड लेने से क्या दो बेनिफिट है, नॉलेज और ये सब तो अपनी जगह पे है। इमीडिएट जो बेनिफिट ये है कि उसको तीन लाख का एक साल का ग्रुप पर्सनल एक्सीडेंट पॉलिसी मिलेगा। और एम आई हॉस्पी कैश, एम आई कनेक्ट के लिए वो अगर टीसी एंड अबव रैंक है तो उसके लिए भी उसको ये एलिजिबिलिटी मिल जाती है। और ये जो मैंने आपको बताया कंटिन्यूअस हर महीना इसके अंदर नए नए स्पीकर्स, नए नए हमारे लीडर्स, जो जो लीडर्स समय के पीछे नहीं आ पाए उनको भी हम कवर करेंगे, जो नॉलेजेबल है, जिनको लोग सुनने के लिए तरसते हैं, वो सब एक एक करके इसमें आएँगे और आपकी भाषा में डब करके आपको ये मिलेगा। ये सबसे बड़ी बात है। तो हमेशा इसके अंदर हर महीने आपको कुछ ना कुछ नया मिलेगा। तो बेनिफिट्स जैसे मैंने आपको बताया, नए लेवल पे अगर कोई प्रोस्पेक्ट है तो उसके लेवल की जो नॉलेज की better understanding, in depth understanding, मतलब गहराई से समझाया जा रहा है और वो उसको तीन चार बार देख सकता है, समझ सकता है, वो सब उसके हाथ में है। और पैन इंडिया आप बिजनेस कर सकते हो। पैन इंडिया बिजनेस का मतलब जैसे मैंने आपको बताया, महाराष्ट्र का लीडर आज केरला में बेधड़क एक नए प्रोस्पेक्ट को भी इस एम आई डिजी वर्ल्ड के थ्रू समझा भी सकता है, उसको नॉलेज भी दे सकता है, ट्रेनिंग भी दे सकता है और बिजनेस भी बढ़ा सकता है। क्योंकि जीटीएस से लेके उसके मतलब के सारे कोर्सेज है, प्रोडक्ट ट्रेनिंग से लेके बिजनेस ट्रेनिंग तक, इनिशियल लेवल से लेके मिड लेवल से लेके टॉप के लेवल तक की सारी ट्रेनिंग इसके अंदर है।
और जब अपलाइन प्रेजेंट नहीं है तब भी ये काम करता है। तो ये वर्चुअल अपलाइन 24 फोर इंटू सेवन हर एक आदमी को मिलेगा। हमारे अपलाइन तो है ही है, वो तो हमको गाइड करेंगे ही करेंगे, पर हमारे और भी बहुत सारे अपलाइन बन जाएँगे जिनसे हमारा कनेक्शन नहीं है, पर ये हमको ज्ञान पक्का देने वाले हैं। तो ये 66 फॉर्मूला है एग्जैक्टली एम आई digiworld से आप किस तरह फायदा उठाओ। तो 66 6 क्या मैं आपको समझता हूं, समझाता हूं। डेली एक घंटा इसके ऊपर आप कोई ना कोई एक कोर्स करिए, मिनिमम छह दिन, एक हफ्ते में एक घंटा इस चीज के ऊपर दीजिए और छह महीना इस रूटीन को आप रखिए और ये करते रहिए। मैं बताता हूँ छह महीने के बाद आप क्या से क्या बन जाओगे इस बिजनेस में और लाइफ में, आपको छह महीने बाद खुद दिखाई दे जाएगा कि क्या कहाँ से कहाँ आ गया, और वो भी अपने कन्वीनियंस में सीखता हुआ इस बिजनेस में सक्सेस के रास्ते पे चल रहा हूँ। तो ये आपका अकेले का सक्सेस नहीं है। आज जो नीचे एम आई digiworld लेके आपके साथ में चलेगा, आप सोचिए कितना बड़ा टीम इसमें रिटेन कर, करते हुए हम खड़ा कर सकते हैं। ये बहुत, मैं आपको बताता हूँ, इसका जो एक्चुअल बेनिफिट जो आज कर रहे हैं ना, इसका एक्चुअल बेनिफिट छह महीना एक साल के बाद जो सिंसियरली अपनी टीम को फॉलोअप करवा के इसको करवाएगा, मैं बताता हूँ एक बहुत जबरदस्त टीम नीचे ऐसी खड़ी हो जाएगी जो नॉलेज के साथ में खड़ी होगी और जबरदस्त और डेप्थ वाली नॉलेज के साथ में जाके खड़ी होगी। तो सक्सेस का पाथ नॉर्मली सौ में से दस इस पाथ पे चलते, पर अगर एम आई digiworld है तो मेरा ऐसा मानना है ये सौ में से जो दस चल रहे हैं, दस की जगह पे यहाँ पे बीस भी हो गए तो अगर आप परसेंटेज वाइज देखेंगे, देखिए सौ में से दस आपके साथ काम कर रहे तो नाइन्टी परसेंट जो आपके साथ काम नहीं कर रहे, सिर्फ दस परसेंट कर रहे। पर यही पे अगर एम आई digiworld की जगह दस की जगह बीस हो गए काम करने वाले, तो एक्चुअल में आपकी ग्रोथ डबल हो गई। क्यों? टेन परसेंट जो आपका दस था, दस की जगह बीस डबल हुआ कि नहीं हुआ? तो अगर आप उस एंगल से देखेंगे तो आपका जो बेनिफिट का ग्रोथ है वो जस्ट डबल हो जाता है। दस की जगह बीस आदमी अगर लग गए हमारे साथ में काम करने, तो बिजनेस किस लेवल पर कितना फास्ट जाएगा। तो ये कर्व वही दिखाता है। आपका रिटेंशन बढ़ेगा, लोग आपके साथ में रुकेंगे। एक का दो भी होता है तो आपका फिफ्टी परसेंट ग्रोथ हो जाता है, एक से दो होता है तो फिफ्टी परसेंट ग्रोथ होता है। तो सौ में एक काउंट नहीं करता, पर सौ में एक की जगह दो हो गया तो आपके लिए दो आदमी डबल आउटपुट देते हैं। तो आप उस हिसाब से सोचेंगे तो आपको समझ में आएगा एम आई digiworld क्या कर सकता है। तो cost of M I digiworld पैसे का आप छोड़िए, मैं आपको वैसे बताता हूँ वैल्यू क्या है इसका। आज लोग बीच में एक दो पूछे सर लोगों को क्या समझाएंगे, तो लोगों को क्या समझाएंगे, मैं आपको समझाता हूँ। देखिए मार्केट में भी आपके एनएलपी मिलेगा, मार्केट में आपको पब्लिक पर्सनैलिटी डेवलपमेंट ये सब मिलेगा। तो वहां ट्रेनर कौन है? एक जनरलाइज ट्रेनर जो पूरे वर्ल्ड को समझाने के लिए एक ही भाषा में बात कर रहा है। भाई उसमें वो मार्केटिंग वाला हो, चाहे अकाउंट वाला हो, चाहे कोई भी हो, सबके लिए एक ही कंटेंट चल रहा है, जिसको जिसमें जो मिलेगा वो उठा रहा है। मार्केट में क्या होता है, ट्रेनर क्या हमको पता नहीं है, सब्जेक्ट हमको पता है। इस सब्जेक्ट में हमारे मतलब का कितना वो बोलेगा वो हमको नहीं पता, थोड़ा सा मिलेगा। पर एम आई डी जी के अंदर ये company द्वारा और डायरेक्ट सेलिंग के ऊपर ये बात कर रहे हैं, तो हंड्रेड परसेंट जो आपके मतलब का ही कंटेंट आपको मिलने वाला है। इसमें से कुछ उठा के दो चार चीजें लेके आना नहीं है, हंड्रेड परसेंट सब आपका ही है। लैंग्वेज वहां पे इंग्लिश ही चलती है, आप कोई भी एक कोर्स उठा के देख लो प्रोफेशनल जिसमें आप पैसा दोगे इंग्लिश, तो वहां पे एक इंग्लिश है। इसके बाद आपको कुछ मिलेगी तो जर्मन, फ्रेंच, पोर्चुगल भाषा मिलेगी। माई digiworld के अंदर आपकी लैंग्वेज मिलेगी, अगर आप साउथ के तो साउथ के, और अगर आप हिंदी बोलने वाले तो हिंदी, इंग्लिश समझने वाले तो इंग्लिश, तो आपकी लैंग्वेज के अंदर इस ये मिलेगा कंटेंट। वहां पे क्या है, जनरल और लार्ज, मतलब वो पूरे वर्ल्ड को उन्होंने कवर कर लिया। यहाँ पे क्या है कि आपके लिए फोकस्ड, आपका बिजनेस, आपका mi lifestyle और आपके बिजनेस को लेके सब बातें हो रही है। और ये आपको क्या बनाएगा, वो वाले बनाएंगे आपको नेट एक्सपर्ट। नेट एक्सपर्ट समझते हैं, सौ में से बीस चीजें समझ में आई, उसमें अप्लाई हम क्या करते हैं वो हमको ही पता है। और यहाँ पे जो आप बनोगे नेटवर्किंग एक्सपर्ट बनोगे नेट एक्सपर्ट की जगह पे। और नेटवर्किंग एक्सपर्ट आपकी टीम में अगर आज की डेट में क्वांटिटी बढ़ गई तो आप कहाँ पे रॉकेट की स्पीड पे इस बिजनेस में जाएंगे, आप सोच के देखो। तो जो लोग कैरियर बनाना चाहते हैं mi lifestyle में, जो लोग बड़ा सक्सेस करना चाहते हैं, तो मैं बोलता हूँ आप खुद लो और अपने नीचे जितने लोग आते हैं जो सीरियसली करना चाहते हैं उनको आप एम I D G world से ही ज्वाइन करवाओ, ताकि वो सही एजुकेशन लेता हुआ आगे बढ़े। इसके बाद वो प्रोडक्ट नॉलेज ये सब इसमें लेता हुआ सारे काम कर लेगा। आपका सिस्टम उसके बाद पहले आपके उसके पास बाद में पहुंचेगा, एम I D G world का सिस्टम पहुंच गया ना, बहुत सारे लोग इस बिजनेस में रुक जाएंगे। तो twenty four into seven guide है, डेली आपको गाइड कर सकती है, जो भी चीज आपको डाउट हो रहा है। एक मोटिवेटिंग टॉक शो देखा, आदमी दन होके भागता हुआ निकलेगा काम पे। इसके अंदर सत्तर से ज्यादा एक्सपर्ट प्रोफेसर, प्रोफेसर कौन, आपके अपने लीडर जिनको आप आइकन मानते हो, जिनके सुनने के लिए आज आप मतलब इंतजार करते हो कि मैं सुनूं उनको। तो इसमें पच्चीस से ज्यादा टॉप के लीडर्स के टॉक शो है जो आप अपने भाषा में, अपने टाइम पे और अपनी जगह पे सुन सकते हैं। और खुद को किस तरह से लाइफ में भी और इस बिजनेस में बिल्ड करना है, अपना ब्रांड कैसे बिल्ड कर, बिल्ड करना है, वो डिजिटल मार्केटिंग से लेके एनएलपी से लेके पर्सनैलिटी डेवलपमेंट तक के सारे कोर्स इसके अंदर आते हैं। तो इसके अंदर आपको एक सर्टिफिकेट भी मिलेगा कि आप सर्टिफाइड डायरेक्ट सेलर है। तो जो स्किल इंडिया से अगर बातचीत हुई तो आप वो इंडिविजुअल सेल्स प्रोफेशनल वाला सर्टिफिकेट लेके एम I D G world के थ्रू आप जा सकते हैं। तो आप सक्सेसफुल प्रोफेशनल एंटरप्रेन्योर या नेटवर्कर जो आपको ठीक लगता है वो आप छह महीना एक साल के अंदर इस पैकेज के थ्रू बन के निकलेंगे। और आपकी डुप्लीकेट करते हुए दस से बीस लोग भी आपके नीचे हो गए ना, तो फिर एनटीसी बनना कोई बड़ा काम नहीं है। और वो भी रेगुलर पेस से और सक्सेस साथ और नॉलेज के साथ में ये लोग आगे बढ़ेंगे। तो ये एम I D G world जो मैंने आपको समझाने की कोशिश करी, मेरे ख्याल से आपको काफी कुछ एम I D G world नया अवतार क्या है वो समझ में आया होगा।
और इसके ऊपर ही कॉन्टेस्ट रखा ताकि इसकी अवेयरनेस जितना जल्दी हो सके उतना हमारे लोगों तक पहुंचे। तो अब कॉन्टेस्ट के ऊपर आते हैं। देखिए कॉन्टेस्ट कैसे अचीव करना है और क्यों अचीव करना है, ये आपके लीडर से बढ़िया कोई नहीं समझा सकता, क्योंकि इधर जितने भी टॉप के लीडर्स है ये सबने कॉन्टेस्ट में काम किया तब जाके ये हुआ। मेरा इतना मानना है कि यहाँ पे जितने भी लोग मेरे को सीरियसली सुन रहे हैं, अगर mi lifestyle में कैरियर बनाना है तो mi digiworld से बढ़िया कोई टूल आज की डेट में नहीं है। प्लस आपके लीडर, आपकी टीम का सिस्टम तो आपको और चार चांद लगा देगा उसमें। और सबसे बड़ी बात क्या है कि मैं सीरियस हूं, पर मेरे नीचे सीरियस लोग हो गए तो मेरी टीम बननी स्टार्ट होती है और एक बहुत जबरदस्त टीम बननी स्टार्ट होती है। तो मेरा तो ऐसा मानना है कि आप अगर वन टू वन करने वाले लेवल पे हो तो आप ये जज करिए कि कौन इसमें सीरियसली इस बिजनेस में उतरना चाहता है, उसको आप mi digiworld से लेके आओ और फिर देखो कि वो इस बिजनेस में रिटेन होने का उसका चांसेस कितना परसेंट बढ़ जाता है। तो अब हम कॉन्टेस्ट के ऊपर चलते हैं। तो मैं आपको पहले कॉन्टेस्ट पे जाने से पहले तो ये है एक्चुअल में विन करने के लिए अगर ओनली mi digiworld करेंगे तो तीन लाख पाँच हजार बीवी फ्रेश बीवी हमको बारह हफ्ते में करना है, जिसमें पहला हफ्ता आज खत्म हो गया। और मैं आपकी नॉलेज के लिए बताऊं, मैंने अभी मैसेज भी फ्लैश किया है इस बीच में, मीटिंग के बीच में, दो थाईलैंड विनर ऑलरेडी डिक्लेयर हो गए, बन गए। और आज की क्लोजिंग में जो लोग मेरे पे व्हाट्सएप पे कनेक्टेड है उनके पास वो चला भी गया होगा बैनर। दो विनर बन भी चुके हैं। तो खाली mi digiworld बन के अगर बनना है तो हमको तीन लाख बीवी मैच करने हैं दोनों साइड पे। अगर आप इसको बीवी में डिवाइड करेंगे, mi digiworld ग्यारह हजार का है, आठ हजार दो सौ पचास बीवी, तो थर्टी सेवन पैकेज आपको आइदर साइड करने हैं तो आप थाईलैंड जा सकते हैं। ये फर्स्ट है ओनली mi digiworld करके। लास्ट डेट दस मार्च दो हजार तेईस, एक हफ्ता जा चुका है, ग्यारह हफ्ता बाकी है। और इसके अंदर रैंक वाइज सब दिया हुआ है, ये बैनर सब आपके लीडर्स के पास चला गया है। अब चलते हैं कॉम्बो के ऊपर, मिक्स के ऊपर। इसके अंदर आप नॉर्मल जो हमारे जीत है सेवेंटी फाइव थर्टी फाइव के जो फिजिकल प्रोडक्ट्स है, एलिमेंट ऑन एंड ऑन और न्यू स्टार आर वगैरह सब, उसके थ्रू भी कर सकते हैं। उसमें कंडीशन एक ही है कि आपको टोटल साढ़े तीन लाख बीवी मैच करना है। इस साढ़े तीन लाख में थर्टी परसेंट जो साढ़े तीन लाख का बीवी का होगा वो mi digiworld करना। तो मेरे हिसाब से बारह mi digiworld और इसके बाद बाकी के जो बीवी पड़ते हैं वो बाकी के प्रोडक्ट में भी करेंगे और दोनों साइड करेंगे तो आप थाईलैंड भी जा सकते हैं। तो ये मिक्स कॉन्टेस्ट है, एक ओनली एम आई डी जी तीन लाख पाँच हजार और कॉम्बो में करेंगे साढ़े तीन लाख बीवी, जिसके अंदर मिनिमम आपको thirty percent M I D G के बीवी करने हैं। तो जितने भी थर्टी परसेंट के एम आई डी जी के बीवी होते हैं, आठ हजार दो सौ पचास से आप डिवाइड करो, नंबर ऑफ पैकेजेस आपके हाथ में आएंगे जो मेरे हिसाब से बारह होने चाहिए। तो टारगेट आपका क्या होना चाहिए कि हर हफ्ता एक ओ आर जी वन और एक ओ आर जी टू अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर लेवल पे है तो आप बारह हफ्ते करेंगे और इसके साथ में और भी एडिशनल बिजनेस आपका आता रहेगा तो आप थाईलैंड विनर बन जाओगे।
एसटीसी के लिए मैं सिर्फ इतना बोलना चाहूंगा, देखिए आपका एक दूसरा क्राइटेरिया और दिया हुआ है, ओ आर जी वन यहाँ पे दिया हुआ है। अगर आप ओ आर जी वन या टू में दस विनर और उसके अपोजिट ओ आर जी में पांच विनर भी बनाएंगे तो आप ऑटोमेटिकली थाईलैंड के कॉन्टेस्ट अचीव कर सकते हैं कॉम्बो वाला। सिर्फ आपको पांच और दस, दस अचीवर ओ आर जी वन में या टू में या पांच अचीवर ओ आर जी टू, मतलब अपोजिट ओ आर जी में दस और पांच का विनर बनाएंगे, ऑटोमेटिकली आप थाईलैंड टूर के लिए क्वालिफाई करेंगे। तो आपका टारगेट क्या है, नीचे दस अचीवर एक ओ आर जी में और दूसरे ओ आर जी में पांच अचीवर खड़े करने हैं, इनको सपोर्ट देना है और इनके साथ काम करना है। और ये अगर आप कर लेंगे तो उस हिसाब से आप एस टी सी लेवल पे अगर आज आप है तो आप इस कॉन्टेस्ट के लिए क्वालिफाई करेंगे। तो ये है थाईलैंड का कॉम्बो। इसके बाद है बाली का, जिसके अंदर ये वही क्राइटेरिया थर्टी परसेंट पांच लाख में बीवी मैच अगर आप फर्स्ट करेंगे तो आप बाली जा सकते हैं। थर्टी परसेंट पांच लाख का जो है वो एम आई डी जी का सेल होना चाहिए बीवी में, और सेवेंटी परसेंट बाकी के प्रोडक्ट का। और उसी के लिए सेम वही है, बाली में अगर कोई स्टेट टीम कोऑर्डिनेटर जाना चाहता है तो दस उसको बाली के विनर ओ आर जी वन में और पांच ओ आर जी टू में वो बनाता है तो वो भी बाली जा सकता है। तो अब ये कॉन्टेस्ट मैं आपको बताता हूँ, दो विनर बन चुके हैं। तो कॉन्टेस्ट ऐसा है कि हमारे ऊपर है हम किस तरह से इसको लेकर और किस तरह से प्रमोट करते हैं। मेरा ऐसा मानना है, और ये हमारे जो टॉप के लीडर्स है वो भी एग्री करेंगे, कॉन्टेस्ट जब भी आता है हमारा काम है इसके अंदर प्रयास करके विनर बनना। तो ये कैसे बनना है, क्या बनना है, ये सारी डिटेल अभी वासनिक ब्रदर्स और हमारे कदम साहब आपको देंगे। तो मेरा आज का जो रोल था आपको ये दोनों चीज़ें समझाना, तीनों चीज़ें समझाना, मेरे हिसाब से आपको काफ़ी कुछ समझ में आया होगा। और जो भी थोड़े बहुत डाउट रह गएंगे आप अपने लीडर्स को पूछिए, उनको कुछ डाउट रहेंगे वो मेरे से कनेक्ट हो जाएंगे, सारे डाउट्स क्लियर होंगे। पर मुद्दे की बात यह है कि एक एक मिनट एक एक दिन कीमती है और ऐसा मौका दोबारा से अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए जल्दी से आने वाला नहीं है, क्योंकि कॉन्टेस्ट आया तीन साल के बाद, तो हमारा काम है इसमें किसी तरह अचीवर बन के अपनी टीम में अचीवर क्रिएट करके इस जो सक्सेस की जर्नी में हमको जो अपनी पेस है वो और फास्ट करनी है। तो आप लोगों ने मेरे को।